ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS और I N N seven में आप सभी का खैर मकदम है। ऐसा लग रहा है जैसे कि बच्चन परिवार को कोरोना क्या हुआ, पूरा देश ही कोरोना मुतासिर हुआ है। बच्चन का सोना, खाना, नाश्ता ये तक टीवी में सुर्खियां नजर आ रही है। किस कदर मीडिया की चाटुकारिता दिखाई देती है, जहां आज भी लाशों को सड़कों पर छोड़ दिया जाता है, गरीबों को जिंदा रहना और मरना एक जैसा, वही सुबह से शाम तक बच्चन परिवार को कोरोना यही बाकी रह गया था जो सुबह से शाम तक दिखाया जा रहा। कोरोना पॉजिटिव मामले यकीनन बेतहाशा बढ़ चुके हैं। बेलगाम जिला में रोज इजाफा होता जा रहा है। अब तो मरने वालों की तादाद में रोज इजाफा होता जा रहा है। एक बार फिर लॉकडाउन होगा क्या, यही अफवाह फिर से बेलगाम जिला बेलगाम शहर में गश्त करती नजर आ रही है। लोगों में एक तरह का डर भी देखा जा रहा है। लॉकडाउन होगा तो क्या होगा, और शायद यही सोचकर एक बार फिर लोग बाजारों में राशन खरीदने निकल पड़े थे। लोगों में एक तरह का लॉकडाउन का खौफ देखा जा रहा है। वैसे भी बेलगाम के अतराफ में खासकर चिक्कोड़ी, निप्पानी, गोकाक, मुड़लगी में हफ्ते का लॉकडाउन अवाम की ही जानिब से किया गया। वजीर आला येदियुरप्पा ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बेलगाम डीसी से मशवरा किया कि क्या बेलगाम जिला को लॉकडाउन की जरूरत है, तो बेलगाम डीसी एमजी हिरेमठ ने बताया कि बेलगाम जिला को लॉकडाउन की कोई जरूरत नहीं है, लिहाजा बेलगाम को दोबारा लॉकडाउन करने की अफवाह को रद्द कर दिया गया। बेलगाम जिला अस्पताल में कोविड मरीजों में इजाफा होता ही जा रहा है और बढ़ते मरीजों के, के मद्देनजर अवाम में खौफ का माहौल भी देखा जा रहा है। पर क्या एक बार फिर लॉकडाउन की जरूरत है, इस पर अवाम में मुख्तलिफ राय देखी जा रही है। साबिक वजीर सतीश जारकीहोली ने फिर से लॉकडाउन के फैसले को गलत साबित करते हुए कहा कि अवाम काफी परेशान है, रोजी रोटी का मसला अभी हल नहीं हुआ है, कारोबार अभी भी ठप है, बेरोजगारी इंतहा पर है, हुकूमत के पैकेजेस सिर्फ ऐलानात तक महदूद हैं। ऐसे में एक बार फिर लॉकडाउन का ऐलान करना भुखमरी को दावत देने के बराबर है। आज जब सतीश जारकीहोली ने अंधश्रद्धा निर्मूलन तहरीक के तहत अपनी नई कार की इफ्तिताह सदाशिव नगर शमशान में की और यह पैगाम दिया कि झूठे और ढोंगी बाबाओं ने हमेशा आवाम को गलत राह दिखाई है। इससे पहले भी सतीश जारकीहोली ने कई मरतबा शमशान में सोना, खाना, दावत वगैरह इजलास मुनक्कद कर गलत रस्म रिवाज को ख़त्म करने की और काला जादू वगैरह कुछ न होने की बात इससे पहले भी कही है। इन्होंने इस इजलास में 2023 में कर्नाटक रियासत में कांग्रेस हुकूमत दोबारा लाने की कोशिश जारी है, लिहाजा नए कार का नंबर भी इसी के मद्देनजर यानी 2023 रखा हुआ है, ऐसा बताया। इस वक्त लॉकडाउन पर अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि कोरोना वबा ने अपना दायरा वसी किया है, लॉकडाउन कोरोना का इलाज नहीं है। हुकूमत को चाहिए कि इलाज पर तवज्जो दे, ना कि लॉकडाउन पर। निजी अस्पतालों को मदद से इस पर काबू पाने की कोशिश करें। जिन अस्पतालों ने ताउन करने से मना किया, इन पर कार्रवाई करें। आप बार बार लॉकडाउन को ही इलाज समझने लगे तो गरीब आवाम ज़्यादा मुतासर होगी। कई देहातों में तालुका में आवाम की जानिब से गांव को बंद करने के फैसले लिए जा रहे हैं, पर क्या इससे कोरोना वबा पर काबू पाया जा सकता है? पहले से परेशान आवाम और भी परेशान हो सकती है, ऐसा इनका कहना। राजस्थान कांग्रेस में आपसी इख्तलाफात पर भी इन्होंने कहा कि सचिन पायलट जैसे लोग कांग्रेस में आए और गए, पार्टी अपनी जगह पर कायम रहती है, लोगों के आने जाने से पार्टी को कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसा भी इन्होंने। कर्नाटक रियासत कांग्रेस पार्टी सदर सतीश जारकीहोली ने कहा कि नई गाड़ी की इफ्तिताह और फूलों की बारिश की गई। इस वक्त मठ के स्वामी और दीगर पार्टी के जिम्मेदार हजरात शरीक रहे। वाज़ेह है कि बेलगाम शहर और अतराफ में किसी तरह का लॉकडाउन नहीं रहेगा। बाजारों में जो भीड़ दिखाई दे रही है इस वजह से क्योंकि हफ्ता भर दुकानें बंद रहेंगे और शायद इसीलिए तमाम ज़रूरी चीज़ों को खरीदने की जल्दबाजी हर शख्स करता दिखाई दे रहा था। बेलगाम डीसी ने किसी तरह का लॉकडाउन ना करने का फैसला किया है, जिसके अवाम को खबर लेने की ज़रूरत है। किसी तरह की अफवाह को बढ़ावा ना दिया जाए, ऐसा भी ऐलान हुकूमत की जानिब से किया गया। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।